Hello Dosto, Swagat Karti hun mein aaplogo ka mere channel पर। तो इससे पहले की video mein maine saree se bane hue bedsheets frill वाली बनाई थी, छोटे से दीवान के लिए, फोर बाई टू साइज़ के दीवान के लिए। तो उसके बाद मैं उसी का मैचिंग और उसी साड़ी से बचे हुए टुकड़ों से cushion cover बना रही हूँ frill वाली। तो पहले मैंने यहाँ पर ये cushion cover एक पुराना ले लिया है साइज़ के लिए कि जिस साइज़ का भी आपको cushion cover बनाना हो उस साइज़ का आप पुराना cushion cover ले लें। उसके बाद यहाँ पे मैं ये देख रही हूँ कि जो कपड़ा मेरे पास ज़्यादा है उससे मैं आगे पीछे का हिस्सा बनाऊँगी और जो कम है उससे मैं frill बनाऊँगी। तो सबसे पहले मैं इसे अच्छे से नाप ली हूँ इंची टेप की सहायता से कि मुझे कितना लंबा और कितना चौड़ा चाहिए। वैसे इसमें लंबाई और चौड़ाई बिल्कुल सेम है और इस तरह से पैटर्न देना है, आप देख सकते हैं। इसमें मैं चैन या हुक नहीं दूंगी, इस तरह से एक के ऊपर एक चढ़ा हुआ रहता है तो इसमें चैन या हुक देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ देखिए, ये जो पीछे का हिस्सा होता है एक के ऊपर एक चढ़ा हुआ है जो बनाना है, तो उसको मैंने रेड कलर के कपड़े को रखा है, यानी साड़ी का जो रेड हिस्सा है उसे मैंने रखा है दो टुकड़ों में काट कर, और जो सीधा का हिस्सा आएगा उसे मैंने ब्लू रखा है, जो साड़ी का ब्लू हिस्सा है। तो इस तरह से पीछे के हिस्से को मैंने दो टुकड़ों में काट लिया है और अब यहाँ पे देख सकते हैं चारों साइड में frill लगानी है। तो frill के लिए मैंने पहले सोचा था कि ये जो साइड में मैरून कपड़ा है इससे मैं frill बना लूँगी, लेकिन ये थोड़ा कपड़ा कम है तो फिर मैंने फाइनली ये जो एम्ब्रॉयडरी वाला है हिस्सा साड़ी का उससे मैं काट कर frill बनाऊँगी। तो सबसे पहले मैं इस साड़ी का जो एम्ब्रॉयडरी वाला हिस्सा है उसे मैं चौड़ा चौड़ा, जितना चौड़ा मुझे frill करना है उस हिसाब से मैं कटिंग कर लूँगी कपड़े की। तो यहाँ मैंने चौड़ा चौड़ा हिस्सा काट लिया है frill के लिए। तो यहाँ पे मैंने एम्ब्रॉयडरी वाले हिस्से को एक लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है, जितना चौड़ाई का मुझे frill बनाना है इस cushion cover में। और उसके बाद अब इस लंबे टुकड़े को मैं यहाँ से सिलाई कर दूंगी ताकि frill जो हो एक frill बन जाए, सिंगल frill हो, जिसे cushion cover में लगाने में आसानी हो, कुशन बनाने में आसानी हो। तो यहाँ से मैं इसे सिलाई कर लूँगी मशीन की सहायता से। उसके बाद इधर जो लंबा हिस्सा है उसे थोड़ा सा मोड़कर वहाँ पर सिलाई कर लेना है, यानी उस हिस्से से कोई धागा ना निकले या फिर देखने में खूबसूरत भी लगे। और अगर आपकी साड़ी या कपड़े में से धागा नहीं निकलता हो तो आप उसे छोड़ भी सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है और अब यहाँ पे ये frill के लिए कपड़ा बिल्कुल तैयार है। और अब इसे मैं सुई और धागे की सहायता से, इधर किनारे की सहायता से लंबे लंबे टाँके लगाऊंगी frill बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने ये देखिए सुई धागा की सहायता से लंबे लंबे टाँके लगा लिए हैं और ये बहुत आसान तरीका होता है frill बनाने का। इससे पहले भी मैंने जो कुशन के पहले जो मैंने एक बेडशीट फ्रिल वाला बनाया है, उसके लिए भी इसी तरह से फ्रिल बनाया है। तो अब ये है cushion cover का आगे वाला हिस्सा तो इसे भी सीधा रखना है और फ्रिल का जो कपड़ा है उसे भी इस तरह से सीधा रखना है, यानी ऊपर की तरफ़ उल्टा हिस्सा और दोनों अंदर की तरफ़ सीधा सीधा हिस्सा रहेगा और ये उल्टे की तरफ़ ही सिलाई लगानी है। तो यहाँ मैं मशीन से अच्छे से बिठाते हुए चारों तरफ़ से फ्रिल के कपड़े को लगा लूँगी और फ्रिल बना लूँगी। तो मैं दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से सिलाई करके चारों तरफ़ से फ्रिल लगा लिया है और यहाँ अच्छे से फ्रिल लग गई है और आप अपने हिसाब से फ्रिल की लंबाई, चौड़ाई, आप लंबाई तो वही रहेगी, चौड़ाई अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब है बारी cushion cover के पीछे के हिस्से को बनाने की। तो उसके लिए मैंने साड़ी के लाल हिस्से को यूज़ किया है। तो उसके लिए साड़ी का लाल हिस्सा को दो टुकड़े में यहाँ पर नाप के रखा था और अब मैं इसे अच्छे से बिठाते हुए, तो सबसे पहले मैंने एक हिस्सा रखा साड़ी का और उसके ऊपर से दूसरे को, यानी एक के ऊपर एक चढ़ाकर लगाना है, क्योंकि मुझे इसमें चैन या फिर हुक नहीं लगाना है। यहाँ से जो कुशन को डालने में आसानी होगी और cushion cover लगाने के बाद कुशन दिखेगा भी नहीं, बिना चैन और बिना हुक के भी। और अब इस हिस्से को मोड़कर, दोनों हिस्से को मोड़कर सिलाई लगा लेनी है ताकि देखने में खूबसूरत लगे। और फिर चारों तरफ़ से सिलाई अच्छे से यहाँ मैंने देखिए कपड़े को एक के ऊपर एक बिठा के कर लिया है और ये cushion cover बन गया है। और अब इसे सीधा करने के बाद ये देखिए पलट के मैंने सीधा कर लिया है और कुछ इस तरह से cushion cover दिख रहा है। और ये देखिए ये पीछे का हिस्सा जहाँ से कुशन को मैं डालूँगी और बिना चैन और बिना हुक के भी कुशन दिखेगा नहीं। तो फाइनल लुक देखिए, कुशन फ्रील वाले cushion cover और बेडशीट फ्रील वाली दोनों एक साथ मैंने लगा के यहाँ दिखाया है। और अगर आपने अभी तक ये फ्रील वाले बेडशीट कवर नहीं देखा है तो आप इसके पहले वाले video को ज़रूर देखें, वो video अभी आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो अगर ये video आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को subscribe करें और subscribe करने के बाद एक बेल बटन नज़र आएगा, उसे हिट ज़रूर करें ताकि मेरे फ्यूचर video के नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलते रहे। तब तक के लिए बाय बाय।